तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी जो 1255 पदों पर आपकी जो मुख्य परीक्षा होने वाली है, जिसका केस अब सुप्रीम कोर्ट में चले गया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में 30 तारीख को आपकी जो सुनवाई होने के बाद फाइनली अब अगली सुनवाई 6 फरवरी को आपकी होने वाली है। उसमें क्लियरली बोला गया है कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट से जवाब मांगा गया है। तो आज डिटेल्ड में इस वीडियो में बात करेंगे क्या आपकी मुख्य परीक्षा की डेट आगे बढ़ सकती है, एक बार फिर आपकी जो भर्ती है मुख्य परीक्षा है उस पर आपका भर्ती पर साया मंडराने लगा है। तो बने रहिए वीडियो पे। उससे पहले जो लोग चैनल पे नहीं आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इस लेटेस्ट अपडेट्स और इसी जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो सबसे पहले तो आपको मुख्य परीक्षा की आपको जो 20 और 21 तारीख को आपकी है उसकी तैयारी बहुत अच्छे से करके रखनी है, ठीक है। आगे बात करते हैं आपका जो अगली जो सुनवाई 6 तारीख को है उसमें मध्य प्रदेश हाई कोर्ट सामान्य प्रशासन विभाग यानी जेडी जीएडी से और आपका जो है विधि विभाग मध्य प्रदेश का, उन तीनों को नोटिस भेजकर जवाब मांगा है कि किस हिसाब से आपने उनको आरक्षण दिया है। और 1255 पदों पर भर्ती के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट से जवाब मांगा है। तो ये आपके सामने कुछ इस प्रकार का है। अब मैं आगे आपको पढ़ के बताता हूँ। तो 6 फरवरी को आपके पेश करना है और जो आपके जो केस है वो जस्टिस अजय रस्तोगी एवं जस्टिस बेला एम त्रिवेदी की खंडपीठ ने अन्य आवेदकों को 6 फरवरी तक जवाब पेश करने का निर्देशन दिया है। तो इनके पास मध्य प्रदेश हाईकोर्ट, सामान्य प्रशासन विभाग, जेडी मध्य प्रदेश और विधि विभाग के पास नोटिस भेजा जाएगा और नोटिस के थ्रू इनसे जवाब मांगा जाएगा कि आपने किस तरह से आपकी जो खारिज करी है और किस तरह से आपने जो है आरक्षण, कम्युनल आरक्षण दिया है। तो ये यहाँ पर आपके क्लियर करना है 6 फरवरी को। तो यदि सबसे पहली बात तो ये करते हैं, सेम आपकी जब लास्ट ईयर आपका रिजल्ट आया था, रिजल्ट के बाद आपकी छः जून को आपका छः जून के एंड में आपका जो मेंस की डेट आ गई थी और फिर इनने कोर्ट केस लगा दिया था, तो वो कोर्ट केस चलते चलते आपकी एग्ज़ाम डेट आगे बढ़ गई थी। तो सेम इसी प्रकार अभी देखा जा सकता है कि इस प्रकार से यदि छः तारीख को फाइनल यदि नहीं जवाब मिलता है तो आपको मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की वेबसाइट पे आपको ये देखने को मिल सकता है कि आपकी अपरिहार्य कारण से आपकी मुख्य परीक्षा की तारीख आगे बढ़ाई जा सकती है। 99% चांस है कि आपकी मुख्य परीक्षा की तारीख आगे बढ़ सकती है, ठीक है। ये आपको क्लियरली आपको जो 10 तारीख है उसके बाद ही आपको यदि ऐसा होता है 6 तारीख को यदि जवाब पेश कर देंगे तो आपका 20 तारीख और 21 तारीख को मुख्य परीक्षा हो जाएगी और आपको तैयारी 20 और 21 के हिसाब से ही करके रखनी है, ठीक है। इस बहकावे में ना आए कि मुख्य परीक्षा की तारीख आगे बढ़ेगी, तो आएगी तो सबको मालूम पड़ जाएगा, बट अपनी तैयारी 20-21 के हिसाब से ही करके रखें, ठीक है। और जो भी कुछ भी अपडेट होगा वो मैं आपको बता दूंगा, बट ये है कि आप अपनी तैयारी अच्छे से करके रखिए 20-21 के हिसाब से। आपके पास लगभग 18-19 दिन है आज से देखा जाए तो।
तो आप तैयारी उस हिसाब से करें। और यदि डेट आगे बढ़ती है तो वो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की साइट पे आपको अलग से लेटर मिल जाएगा, क्योंकि इन लोगों ने मुख्य परीक्षा की ऑफिशियली डेट आपको दे दी थी, तो इनको यदि आगे बढ़ानी होगी तो वो आपको नोटिस के ज़रिए आपको इन्फॉर्म करेंगे। तो यही आपको बताना था। होप्स आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। चीज़ समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।